तो भाई ये बात इस सेशन की नहीं है, हर सेशन की ये कहानी है कि हर एक स्टूडेंट क्लास टेंथ का ट्वेल्थ का लाना चाहता है 90 95% प्लस स्कोर मार्क्स, लेकिन उसके लिए बिल्कुल भी एफर्ट डालने के लिए तैयार नहीं होता। और इसे मेरे ख्याल से बेवकूफी कहेंगे यार कि सब कुछ सामने होता है, पता होता है कि ये पर्टिकुलर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये पर्टिकुलर क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, बट फिर भी उस स्टूडेंट को, उस पर्टिकुलर स्टूडेंट जो है वो उस पर्टिकुलर क्वेश्चंस को या चैप्टर्स को या टॉपिक्स को लेस इंपॉर्टेंस देता है। और इसी वजह से कल बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस जो हमने कल डाले थे उसमें से एक वीडियो कल मैंने तुमको ये दिखाया था कि यार क्लास ट्वेल्थ का सप्लीमेंट्री का जो रिजल्ट है वो आ चुका है, देख सकते हो 1.27 लाख स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे कंपार्टमेंट एग्जाम में, सप्लीमेंट्री एग्जाम में, जिसमें से सिर्फ 30% बच्चे पास हुए हैं, 70% बच्चे ये देख सकते हो तुम बच्चे जो हैं वो फेल हो गए हैं। और ये फेल क्यों हुए? फेल होने का बहुत बड़ा जो रीजन है वो मैंने कल तुमको बताया था कि आ, कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं, कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, वो उसकी समझ ना होना, Exam Pattern में क्या-क्या बदलाव आया उसकी समझ ना होना और बार-बार एक ही मिस्टेक करना। तो I hope कि तुम लोग 2025 बोर्ड वाले बिल्कुल भी ऐसे गलतियों को दोहराने की कोशिश नहीं करोगे। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, भले ही स्पीड से देखना लेकिन पूरा एंड तक देखना और प्लीज प्लीज बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, दिल साफ रखो, वीडियो को लाइक करो और दिल साफ रखते हुए शेयर सबको करना अगर तुम्हारा दिल साफ है तो। ओके, तो यहां पे देखो Exam Pattern जो है वो बहुत बड़ा चेंज हुआ है इस बार के एग्जाम में। अभी मैं तुमको बाकायदा पूरे क्वेश्चन पेपर पैटर्न को दिखाऊंगा, क्वेश्चंस को दिखाऊंगा और CBSE का ऑफिशियल सर्कुलर भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहां पे सर्कुलर पे पहले हम लोग चलते हैं, इससे पहले कि हम आगे बढ़े। तो ये CBSE का ऑफिशियल वेबसाइट जो है cbseacademic.nic.in पे जब तुम जाओगे, यहां पे जा करके तुम सीधा जैसे ही यहां पे देखो ऊपर में लेफ्ट कॉर्नर पे सर्कुलर्स है, सर्कुलर पे क्लिक करोगे तो सीधा सर्कुलर नंबर 30 पर आ जाओ। ये देखो यहां देख रहे हो सर्कुलर नंबर 30, जैसे ही तुम इसको क्लिक करोगे तुम पहुंच जाओगे इस बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्कुलर को जो कि CBSE ने रिलीज किया और इसके साथ ही में सारा चीज बदल गया। अब क्या चीज बदल गया देखो, सुनी सुनाई बात को बिल्कुल यकीन नहीं करना चाहिए, मैं भी नहीं करता हूं यार, लेकिन यहां पे हमें इस बात को तो बिलीव करना पड़ेगा ना कि जहां पे CBSE का साफ-साफ कह रही है कि भाई न्यू एजुकेशन पॉलिसी, ये देखो, in alignment with the new assessment to the vision of the new uh, education policy by including more competency based questions in the class 10 and 12 board examination. Competency board जो बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनकी संख्या बहुत ज्यादा बढ़ा दी गई है। Board Exam 2025 में 70% एमसीक्यू क्वेश्चंस आने वाले हैं। 70% क्वेश्चन एमसीक्यू क्वेश्चंस किस तरह से आएंगे वो मैं तुमको विद प्रूफ दिखाऊंगा। और यहां पे एक बात बता दूं, बहुत लोग अलग-अलग कहानी तुमको सुना रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर ना बिलीव करते हुए जरा सा तुम फैक्ट देखो कि कौन सा चैनल, कौन सा जो एजुकेटर है यूट्यूब पे वो तुमको पॉजिटिव रिमार्क देता है और तुमको सही चीज बताता है, ठीक है। तो यहां पे देखो बहुत बड़ा बदलाव, और जो बदलाव आया इस बदलाव ने सब कुछ बदल दिया। ये देख रहे हो यहां पे क्या कह रहा है, ये देखो मैं फिर से तुमको दिखाता हूं। The percentage of competency based questions that access applications of concepts in real life situation included in the question paper for the board. देख रहे हो, मतलब कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस का जो क्वेश्चन का जो पूरा पैटर्न है उसको पूरा उड़ेल के रख दिया गया है तुम्हारी Board Exam 2025 पे। अब सवाल ये आता है कि कौन-कौन से चीजें जो हैं वो बदलाव हुए हैं। अब देखो, जब हम लोग कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन कहते हैं ना, तो बहुत सारे बच्चे इस बात को समझ ही नहीं पाते हैं। ये देखो, यहां पे तुम अगर गूगल सर्च भी करते हो तो यहां पे तुमको दिख जाएगा कि पैटर्न जो है 2024-25 के लिए चेंज हुआ है। Let me show you, मैं तुमको दिखाता हूं। ये देखो, न्यू पैटर्न आया है 2024-25 बोर्ड के लिए, यानी कि 25 वाले ब-, बच्चों के लिए, जिसमें कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस के अंदर में MCQs, source based questions, case study based questions etcetera जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। अब कैसे बढ़ गया इसको समझते हैं, ठीक है। इसको जब समझना तुम चाहते हो तो भैया सीधा सीधा यहां पर आओ और देखो 50%, मैं घुमाऊंगा नहीं कहानी, जल्दी जल्दी बता रहा हूं। 50% जो है वो कॉम्पिटेंसी फोकस क्वेश्चन एमसीक्यू के फॉर्म में आएंगे, ठीक है। और यहां पे ये देखो एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस जो हैं वो तो है ही हैं 20% क्वेश्चन। तो सीधा सीधा सवाल उठता है, जवाब आता है कि 70% क्वेश्चन हुए कि नहीं हुए। अभी भी नहीं समझ रहे हो, चलो यहां देखते हैं, आगे बढ़ के आते हैं। भाई तुम्हारा पेपर पैटर्न जो है वो किस तरह से बदला, किस तरह से चेंज हुआ। देखो तुम्हारा, तुम Class 10th के हो, 12th के हो, तुम्हारा जो पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर होता है वो 100 मार्क्स का होता है, ये तुम्हें पता है। 80 मार्क्स होते हैं तुम्हारे थ्योरी में, 20 मार्क्स होते हैं तुम्हारे इंटरनल के या प्रैक्टिकल के या प्रोजेक्ट के, किसी किसी सब्जेक्ट में ये 30 भी हो जाता है, ठीक है, और ये 70 हो जाता है, तो उतना समझ लेना। अब यहां पे देखो कि जो तुम्हारा 80 मार्क्स है वो किस तरह से तुम्हारे पेपर में, अ, न्यू रोल लेकर आएगा या कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस के अंदर में क्या-क्या आ जाते हैं, मैं तुमको विद प्रूफ दिखाऊंगा। और अगर पहले तुम देखना ही चाहते हो तो ये देखो डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस, पहले मैं चलो तुमको दिखा देता हूं। ये न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है, ये तुम देख रहे हो असर्शन रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस, ठीक है, ये तुम देख रहे हो मैच द फॉलोइंग, और ये तुम देख रहे हो पिक्चर टाइप बेस्ड क्वेश्चन। मतलब तुम देखो कि कितने कितने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो तुम्हारे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस के अंदर में आ रहे हैं, ठीक है। तो यहां पे देखते हैं हम, जैसा कि अभी अभी तुमने देखा था यहां पे कि भैया क्या हो गया, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस कितने हो गए हैं, पहले हुआ करते थे 40, देख रहे हो, पहले 40 हुआ करते थे, ये अब चेंज होकर के हो गया 50%। और यहां पे select response type of questions ये होता था 20%, ये अभी भी 20% है। और एक बहुत बड़ा झटका जो लगा वो ये था कि भाई लॉन्ग आंसर या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो पहले 40% होते थे, जिसको रट रट के तुम लोग कुछ आंसर लिखकर आ जाते थे और मार्क्स उठा लेते थे, एटलीस्ट पास हो जाते थे, उसको घटा दिया गया है। ये माइनस टेन परसेंट हुआ, यानी कि ये अब बचा है थर्टी परसेंट, तो ये thirty plus seventy hundred percent तुम्हारा बन जा रहा है, ठीक है। अब यहां देखो कि जो केस बेस्ड क्वेश्चंस है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, उसके अंदर में क्या-क्या आ रहे हैं, ठीक है। तो देखो अस्सी का टोटल मार्क्स कितना है थ्योरी पेपर में, अस्सी, अस्सी का फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन जो बोल रहा है वो तुम्हारा अब क्या हो जा रहा है, वो हो जा रहा है कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस। और कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस के अंदर में किस टाइप के क्वेश्चंस हो गए, जिसके अंदर हो गया केस बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, इमेज बेस्ड क्वेश्चन जो अभी भी मैंने तुमको सब दिखाया, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन जिसमें कोई एक स्टेटमेंट देगा उस पर सवाल पूछेगा, भाई ये किसने कहा था, फलाना का नाम बताओ, ठीक है, पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन यानी कि एक पैराग्राफ होगा उसके ऊपर में तुमको क्वेश्चन होंगे, जस्ट लाइक अनसीन पैसेज, ठीक है, एंड देन असर्शन रीजनिंग। सिर्फ ना सिर्फ इतना, थोड़ा सा मैं आगे ले जा रहा हूं, ये देखो यहां पे कंसेप्चुअल एमसीक्यू इस बार रोल अदा करेगा बहुत ज्यादा। कंसेप्चुअल एमसीक्यू क्यों बोला गया, मतलब सीबीएसई के सर्कुलर में ही ये मेंशन था कि भैया मतलब जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो रट रहे हैं कि समझ के लिख रहे हैं, तो समझ के लिखने के लिए ही फिफ्टी परसेंट, मतलब दबाव डालने का मकसद क्या था कि तुम ज्यादा फोकस करो। तो यहां पे conceptual MCQs, match the following, assertion reasoning, case study based, numerical value type question, ये सब के सब आ गए कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में। बहुत सारे बच्चे इसको समझ ही नहीं पाते हैं कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड होता क्या है। तो अस्सी का पचास परसेंट यानी कि चालीस मार्क्स जो है वो तुम्हारे इसी में से आएंगे। अब बताओ चालीस मार्क्स तो यहीं बढ़ गए, इसके बाद में बचा जो तुम्हारा जो एमसीक्यू वाला क्वेश्चन जो है वो बीस परसेंट आएगा। तो अस्सी का बीस परसेंट जब तुम करते हो तो यानी कि सोलह मार्क्स जो है वो तुम्हारे आने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन के रूप में। तो मैं बोलता हूं यार ये फिफ्टी प्लस ट्वेंटी हुआ कितना, जरा इसको ध्यान से देखो, फिफ्टी प्लस ट्वेंटी हुआ कितना, सेवेंटी परसेंट। क्योंकि मतलब कॉम्पिटेंसी बेस्ड ये जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ये वाले और एमसीक्यू है तो ये एमसीक्यू के ही फॉर्म में है ना, बस फर्क यह है कि यहां पे तुमको कॉन्सेप्ट लगाना है और यहां पे डायरेक्ट चार ऑप्शन होगा उसमें। यार इन शॉर्ट बोलूं ये घुमा दिया सीबीएसई ने, बेकार का घुमा दिया, सीधा सीधा कहना चाहिए था हमने सत्तर परसेंट क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, बच्चों के लिए समझने में ज्यादा आसानी होता। खैर तो यहां पे फिफ्टी प्लस ट्वेंटी सेवेंटी परसेंट हो गया। अब बचा हुआ थर्टी परसेंट क्वेश्चन यानी कि चौबीस मार्क्स तुम करके देख लेना, अस्सी मार्क्स का थर्टी परसेंट होता है चौबीस, तो चौबीस मार्क्स में तुम्हारे आएंगे शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। बहुत बड़ा यू टर्न है क्योंकि रटने वाला जो सिस्टम था वो अब खत्म हो गया, यही वाला रटने वाला एरिया था, इसमें तो रटने का तुम कल्पना भी नहीं कर सकते। क्या कल्पना करोगे आप मुझे बताओ। ये जो क्वेश्चन आएगा मैं एक बार ग्लिम्स दिखाता हूं। अब असर्शन रीजनिंग क्वेश्चन आएगा, इसमें एक सेंटेंस होता है और उसके पीछे एक रीजन होता है और चार ऑप्शंस होते हैं, चार में से तुमको एक चुनना पड़ता है। अब बताओ इसकी संख्या जो है वो सीबीएसई कह रही है हम बढ़ा रहे हैं, अब बताओ फिर क्या करोगे तुम? हाँ, इसमें कोई पता तो होता नहीं है कि यही क्वेश्चन असर्शन रीजनिंग के अंदर में आएगा, बिल्कुल नहीं कर सकते। न्यूमेरिकल बेस्ड वाले क्वेश्चंस तुम कह ही नहीं सकते, मैथ्स हो फिजिक्स हो नहीं कहा जा सकता। मैच द फॉलोइंग बहुत घुमा दिया जाता है, ये भी नहीं हो सकता, और पिक्चर बेस्ड तो अपने आप में यूनिक है। तो मतलब इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो तुमको रुलाने वाले हैं अगर तुम समझ बूझ के पढ़ने वाले नहीं हो तो। और इसीलिए मैंने कहा कि ब्लूप्रिंट सबसे पहले समझो, और इसी वजह से आज मैं Class 10, 11, 12 के ब्लूप्रिंट डालने की कोशिश करूंगा। कम से कम Class 10 का तो वीडियो आ ही जाएगा, 12 वाले बच्चे परेशान नहीं होना। लेकिन मैं एक चीज चाहता हूं यार, मोटिवेशन हर किसी को चाहिए, ठीक है, और इसी वजह से मैंने तुमको ये देखो सर्कुलर भी दिखाया। तो मोटिवेशन चाहिए तो मोटिवेशन मुझे भी चाहिए। प्लीज़ यार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जब तक तुम शेयर नहीं करोगे ना तब तक मुझे भी नहीं लगेगा कि मेरी बातें जो मैं इतना मेहनत करके वीडियोस तुम लोगों के लिए बना रहा हूँ, रिसर्च कर रहे हैं हम, मेरी टीम, तो वो तुम तक पहुँच भी रहा है कि नहीं और तुम उसे समझ भी पा रहे हो कि नहीं। तो कमेंट सेक्शन में भर दो कि sir we are with you, ठीक है, और प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करके भरमार कर देना, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना। आई होप कि तुमको Exam Pattern 2025 का समझ में आ गया है। हल्के में नहीं लेना, वरना इतिहास जो है वो कल का फ्यूचर हो सकता है और तुम भी इसी रेंज में आ सकते हो, ठीक है, कि मेन एग्जाम में भी फेल हुए और यहां सप्लीमेंट्री एग्जाम में भी फेल हुए। अब सोचो कि 70% बच्चों को कैसा लग रहा होगा, ये जो 70% बच्चे फिर से फेल हो गए, अब इनका क्या लग रहा होगा। मैं नहीं चाहता हूं तुम इसमें आओ, ठीक है। सो प्लीज अपने लिए मेहनत करो, अपने पेरेंट्स के लिए मेहनत करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।